नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
अमेरिका के ओहायो में एक और भारतीय छात्र की मौत हो गई। भारतीय दूतावास ने जानकारी दी। मौत की वजह फिलहाल सामने नहीं आई है। मामले की जांच जारी है। दूतावास ने कहा, ओहायो में भारतीय छात्र सत्यसाई गड्ढे की मौत हो गई। हमें दुख है। हम परिवार को हर संभव मदद पहुंचाएंगे। कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द छात्र का शव भारत पहुंच जाए। हालांकि दूतावास ने यह नहीं बताया कि छात्र का शव कब और कहां मिला। पिछले तीन महीनों में दस भारतीय छात्रों की मौत अमेरिका में हो चुकी है। बीस मार्च को अमेरिका में एक भारतीय छात्र को अगवा कर लिया गया। किडनैपर्स ने हैदराबाद में रह रहे उसके पिता से करीब एक लाख रुपए की फिरौती मांगी। साथ ही धमकी दी कि अगर पैसे नहीं भेजे गए तो पुलिस को खबर कर दी गई तो वो छात्र की किडनी बेच देंगे। छात्र अब भी लापता है। उसकी मौत की आशंका जताई जा रही है। पच्चीस साल का अब्दुल मोहम्मद ओहायो के क्लीवलैंड यूनिवर्सिटी में मास्टर्स की पढ़ाई कर रहा था। वो मई दो हज़ार तेईस में अमेरिका गया था। उसके परिवार का कहना है कि सात मार्च के बाद से उनकी अब्दुल से बात नहीं हुई है।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।